जो कोई तुम्हें एक किलोमीटर चलने के लिए मजबूर करे उसके साथ दो किलोमीटर चले जाओ। उसे, जो तुमसे कुछ मांगे, दे दो और जो तुमसे उधार लेना चाहे, उससे अपना मुख ना छिपाओ। मत्तियाह पाँच फोर्टी वन फोर्टी टू। किंतु मेरा तुमसे कहना है कि अपने शत्रुओं से प्रेम करो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना। मत्तियाह पाँच चवालीस। इसलिए जरूरी है कि तुम सिद्ध बनो, जैसे तुम्हारे स्वर्गीय पिता सिद्ध हैं। मत्तियाह पाँच अड़तालीस। ध्यान रहे कि तुम लोगों की प्रशंसा पाने के उद्देश्य से धर्म के काम न करो, अन्यथा तुम्हें तुम्हारे स्वर्गीय पिता से कोई भी प्रतिफल प्राप्त न होगा। मत्तियाह छह एक। जब तुम दान दो तब इसका ढिंडोरा न पीटो, जैसा पाखंडी यहूदी सभागृहों तथा सड़कों पर किया करते हैं कि वे मनुष्यों द्वारा सम्मानित किए जाएं। सच तो यह है कि वे अपना पूरा पूरा प्रतिफल प्राप्त कर चुके। मत्तियाह छह दो। किंतु तुम जब जरूरतमंदों को दान दो तो तुम्हारे बाएं हाथ को यह मालूम न हो सके कि तुम्हारा दायां हाथ क्या कर रहा है। मत्तियाह छह तीन। कि तुम्हारी दान प्रक्रिया पूरी तरह गुप्त रहे, तब तुम्हारे पिता, जो अंतर्यामी हैं, तुम्हें प्रतिफल देंगे। मत्तियाह छह चार। इसके विपरीत जब तुम प्रार्थना करो, तुम अपनी कोठरी में चले जाओ, द्वार बंद कर लो और अपने पिता से, जो अदृश्य हैं, प्रार्थना करो और तुम्हारे पिता, जो अंतर्यामी हैं, तुम्हें प्रतिफल देंगे। मत्तियाह छह छह। अपनी प्रार्थना में अर्थहीन शब्दों को दोहराते न जाओ, जैसा गैर यहूदी करते हैं, क्योंकि उनका विचार है कि शब्दों के अधिक होने के कारण ही उनकी प्रार्थना सुनी जाएगी। मत्तियाह। किंतु जब तुम उपवास करो तो अपने बाल संवारो और अपना मुंह धो लो कि तुम्हारे उपवास के विषय में सिवाय तुम्हारे स्वर्गीय पिता के जो अदृश्य हैं किसी को भी मालूम न हो। तब तुम्हारे पिता, जो अंतर्यामी हैं, तुम्हें प्रतिफल देंगे। मत्तियाह छह सेवनटीन एटीन। पृथ्वी पर अपने लिए धन इकट्ठा न करो, जहाँ कीट पतंगे तथा जंग उसे नाश करते तथा चोर सेंध लगाकर चुराते हैं। मत्तियाह छह उन्नीस। परंतु धन स्वर्ग में जमा करो, जहाँ न तो कीट पतंगे या जंग नाश करते और न ही चोर सेंध लगाकर चुराते हैं। मत्तियाह छह बीस। क्योंकि जहाँ तुम्हारा धन है, वहीं तुम्हारा मन भी होगा। मत्तियाह छह इक्कीस।